CBI केस में शिशोदिया की जमानत पर सुनवाई आज शराबनीती केस में कल कोट ने एजनसी को 14 दिन की रिमांड दी थी दिल्ली शराबनीती मामनी में CBI की केस में मनिश शिशोदिया की जमानत याचिका पर आज दुपेर 2 बजे सुनवाई होगी उधर सोमवार को कोट ने CBI को फिर शिशोधिया की 14 दिन की रिमांट दे दी जाच एज़न्सी ने उन्हें 26 फरवरी को 8 घंटी की पूषताज के बाद गिरफ़तार किया था 27 मार्च को एज़न्सी ने उन्हें कोट में पेश किया कोट ने सिशोधिया को 7 दिन 4 मार्च की CBI रिमांड में बेज दिया फिर 4 मार्च को अदालक में एजनसी को पूर्वी डिप्टी सीम की 2 दिन 6 मार्च की कस्टेडी दे दी थी वहीं 6 मार्च की सुनवाई की दौरान कोट ने CBI ने कहा था कि शिशोधिया की ओर रिमांड नहीं मांगी जा रही है लेकिन अगले 15 दिनों में जरूरत पढ़ने पर दुबारा कस्टेडी मांगी जा सकती है इसके बाद कोट ने शिशोधिया को 14 दिन 20 मार्च की नियाई खेरासक में इहार जेल भेज दिया था यहां से उन्हें ED ने गिरफतार कर लिया था बताने की CBI और ED दोनों ही शराब नीती केस की जाज कर रही है पिलाल शिशोधिया 22 मार्च तक ED की कस्टेडी में है इसलिए सुमवार को ED ने उन्हें वेडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये राउज एविन्यू कोट में पेश किया स्पेशल जज एमकी नाकपाल ने 3 अपरेल तक कस्टेडी बढ़ाने की बाद कहा कि शिशोधिया की जमानत पर सुनवाई 21 मार्च यानी मंगलवार को होगी ताज़ा अपडेट्स वो बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें अजप्रकाश टीवी और बेल आइकन धबाना न भूले